नमस्कार, आप देख रहे हैं The Bihar Top, मैं हूं आदेशपुरी। बिहार में परीक्षा से पहले या परीक्षा के दौरान क्वेश्चन पेपर वायरल होने का सिलसिला रुकने का नाम नहीं ले रहा है। आपको बता दें कि बिहार में जो है वो अमीन की बहाली चल रही है और लगातार परीक्षा विवादों में है। दैनिक भास्कर पेपर के हवाले से आज मुख्य पृष्ठ पर यह दिया गया है कि अमीन बहाली का पेपर जो है वो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया और इसको लेकर है जो है वो बीसीईसी के द्वारा केस भी दर्ज कराया गया है एयरपोर्ट थाने में। तो आपको बता दें कि 4 अगस्त को ये परीक्षा हुई थी और उस दौरान भी गड़बड़ी की सूचना मिली थी, जिसके कारण ये परीक्षा रद्द कर दी गई थी। पहला फेज का परीक्षा है ये, दूसरा फेज 26 तारीख से शुरू होने वाला है। क्या है महत्वपूर्ण जानकारी आप क्वेश्चन वायरल को लेकर आपको हम बताते हैं। जो पेपर में दिया गया है उसमें कहा गया है कि अमीन बहाली की बुधवार को हुई परीक्षा का प्रश्न पत्र सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। पटना के 30 ऑनलाइन केंद्रों पर परीक्षा ली जा रही है। अमीन के 8244 पदों पर
परफेक्शन आईएएस सिविल सेवा, बीपीएससी, यूपीएससी परीक्षा के लिए एकमात्र समर्पित और रिजल्ट ओरिएंटेड संस्थान, बेहतर सफलता के लिए केंद्रित Perfection IAS foundation course Hindi और इंग्लिश माध्यम में विश्वसनीय गाइडेंस के साथ सुनिश्चित की जाती है। चौसठवीं, पैंसठवीं, छियासठवीं बीपीएससी परीक्षाओं में सबसे ज्यादा 107, उनहत्तर, 131 क्रमशः रिजल्ट देने वाली संस्थान Perfection IAS, Kumar Tower, Boring Road, Patna.
ये परीक्षा जो है 4 अगस्त से शुरू हुई। यह परीक्षा पहले फेज में 17 अगस्त तक ली गई, दूसरे फेज में 26 से 29 अगस्त तक परीक्षा होनी है। इस बीच आपको बताएं कि 4 और 16 अगस्त की परीक्षा विवादों में आ गई। 4 अगस्त की परीक्षा नहीं हो पाई और बीसीईसी ने उसे रद्द कर दिया। इधर 16 अगस्त की परीक्षा का प्रश्न पत्र सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद अभ्यर्थियों का आरोप है कि परीक्षा माफियाओं ने सिस्टम को रिमोट पर लेकर प्रश्न पत्र सॉल्व किया। इसको लेकर गुरुवार को अभ्यर्थियों के एक दल ने बीसीईसी के अधिकारियों से मुलाकात कर शिकायत की और वायरल प्रश्न पत्र सौंपा। शिकायत मिलने पर बीसीईसी के ओएसडी अनिल सिन्हा के आज जांच के द्वारा जांच का आदेश दिया गया। ओएसडी ने एयरपोर्ट थाने में FIR दर्ज कराई। उन्होंने जांच टीम बनाई है। अब जांच रिपोर्ट मिलने के बाद आगे की कार्रवाई की जाएगी। आपको बता दें कि 3 अगस्त को बीसीईसी ने पटना के 4 परीक्षा केंद्रों वृंदावन, मां शीतला, मैत्रेय डिजिटल और कंप्यूटर हब की जांच की। यहां अतिरिक्त कंप्यूटर सेट मिले। इसके बाद इन केंद्रों पर 4 अगस्त को होने वाली परीक्षा को रद्द कर दिया गया। आपको बताएं कि 4 अगस्त को बीसीईसी ने सभी परीक्षा केंद्रों पर 2 पालियों में ली जाने वाली परीक्षा को तकनीकी कारणों से रद्द किया। सूत्रों की माने तो इस दिन कई केंद्रों पर सर्वर काम नहीं कर रहे थे। वही आपको हम बता दें कि अभ्यर्थियों का आरोप है कि जब परीक्षा डेस्कटॉप पर देते हैं तो पेपर लैपटॉप पर कैसे खुला, प्रश्न पत्र लीक हुआ है। आपको बताएं कि सॉल्वर के लैपटॉप की तस्वीरें हो रही है वायरल, जो पेपर में दिया गया है उसके मुताबिक।
सोशल मीडिया पर दो स्क्रीनशॉट वायरल हो रहे हैं। एक में 40 प्रश्नों के उत्तर लिखे हैं तो दूसरों में लैपटॉप है। लैपटॉप में प्रश्न 12 और उसके वैकल्पिक उत्तर हैं। बिहार पॉलिटेक्निक छात्र संघ के प्रदेश अध्यक्ष अनुभव राज ने कहा कि परीक्षा केंद्रों में छात्रों को डेस्कटॉप दिया जाता है, ऐसे में पेपर लैपटॉप पर कैसे खुला, मतलब प्रश्न पत्र लीक है। तो आपको बता दें कि अमीन बहाली में ऑनलाइन परीक्षा कराने का जिम्मा सिफी को मिला है। आ, किस ऑनलाइन सेंटर पर परीक्षा होगी इसका चयन आ, वेसिस वेसिस्को कंपनी ने किया है। मार्च में बिहार में एसएफसी की ऑनलाइन परीक्षा भी सिफी ने कराई थी। तब खगौल स्थित एएमआर आईटी सॉल्यूशन ऑनलाइन परीक्षा केंद्र पर फर्जीवाड़ा करते हुए अभ्यर्थी सहित तीन लोगों को गिरफ्तार किया गया था। इसी परीक्षा केंद्र का चयन भी वे, वेसिस्को ने किया था। पता चला कि सीबीआई ने 2018 में एसएससी पेपर लीक कांड में सिफी के 10 कर्मियों को गिरफ्तार किया था। तो आपको बता दें कि वैसे संस्थाओं को दिया जा रहा है जो पहले से विवादास्पद है। ऐसे में आपको बता दें कि ये अमीन बहाली परीक्षा जो है वो भी अब पूरी तरह से विवादों में आ गई है और संभावनाएं हैं कि इस परीक्षा को लेकर जो रद्द करने की जो कार्रवाई है वो शुरू हो सकती है। हालांकि जांच का दिया जिम्मा दिया गया है और जांच में जो अभ्यर्थियों के द्वारा तथ्य रखे गए हैं वो सही पाए जाते हैं तो इस परीक्षा को रद्द किया जा सकता है। लेकिन सबसे बड़ा दुर्भाग्य आप देखिए, दैनिक भास्कर पेपर के द्वारा ही लगातार परीक्षा माफियाओं से संबंधित खबरें दिखाई जा रही हैं, जिसमें बताया जा रहा है कि बिहार में कितने परीक्षा माफिया एक्टिव हैं, लेकिन बिहार सरकार की जो रणनीति है उनको काबू करने की, उनको पकड़ने की, वो बड़ा ही सुस्त है। और ऐसे में जो घटनाएं हो रही हैं वो युवाओं के मन को, तैयारी को तोड़ने वाला है, क्योंकि गड़बड़ी होने से उनका मनोबल टूटता है। तो देखिए अब क्या होता है। इसके साथ साथ आपको बता दें हम कि बिहार में एक और महत्वपूर्ण परीक्षा 24 अगस्त से शुरू होने वाली है और हम आशा करेंगे कि सरकार जो है उसे फुल प्रूफ फुल प्रूफ व्यवस्था रखेगी और उसमें किसी भी तरह की गड़बड़ी की सूचना नहीं मिलेगी। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करें, हमारे चैनल The Bihar Top को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।